Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy video. IPL 2022 का 60वां मुकाबला बैंगलोर और पंजाब की टीम के बीच खेला जाने वाला है, यानी कि बिग हिटर्स की जंग शुरू होने जा रही है, जिसमें एक तरफ होंगे फैफ तो वहीं दूसरी तरफ होंगे बैरिस्टो, एक तरफ होंगे मैक्सवेल तो वहीं दूसरी तरफ होंगे लियम लिविंगस्टोन, एक तरफ होंगे the run machine king Kohli तो वहीं दूसरी तरफ होंगे गब्बर धवन। यानी कि काफी कमाल का मुकाबला होने वाला है ये। तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो ये जो मुकाबला है ब्रेबोर्न स्टेडियम में खेला जाने वाला है, जहां पर अब तक इस आईपीएल के 13 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से 6 मैच डिफेंड हुए हैं और 7 मैच चेस हुए हैं। इन 13 मुकाबलों में कुल 150 विकेट गिर चुके हैं, जिसमें से पंचानवे विकेट तेज गेंदबाजों को, वहीं 55 विकेट स्पिनरों को मिले हैं। अगर हम स्कोरिंग पैटर्न पर नजर डालें तो हम देख सकते हैं कि यहां पर सिर्फ 13 में से 2 बार 150 से नीचे का स्कोर बना है और 11 बार 170 प्लस का स्कोर बना है, यानी कि यहाँ के विकेट बल्लेबाजों को ज्यादा फेवर करती है और इस मैच में भी बल्लेबाजों को फेवर कर सकती है और 170 प्लस का स्कोर एक बार फिर से हमें देखने को मिल सकता है। आइए अब बात करते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल Playing 11 की और इनके फॉर्म की। सबसे पहले बात करते हैं आरसीबी की। तो आरसीबी की टीम अब तक इस आईपीएल में 12 मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से 7 में इन्हें जीत और 5 में हार मिली है। शुरुआत करते हैं इनके स्ट्रेंथ से, इनकी ताकतों से। तो आरसीबी की गेंदबाजी इस वक्त बहुत ही ज्यादा खतरनाक फॉर्म में है और इनकी गेंदबाजी इनकी सबसे बड़ी ताकत है। आखिरी मुकाबले में 5 विकेट लेने वाले हसरंगा बहुत ही ज्यादा खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं और इस मैच में भी 2-3 विकेट चटकाकर पर्पल कैप यूजी चहल के सर से छीनना चाहेंगे। साथ ही साथ हैजलवुड भी हर मैच में 2-2 3-3 विकेट ले रहे हैं और अब तक इस आईपीएल में 13 विकेट ले चुके हैं। वहीं हर्षल पटेल भी काफी डिसेंट गेंदबाजी कर रहे हैं, यानी कि आरसीबी के 3 गेंदबाज बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। कप्तान फैफ पिछले 2 मैचों से बहुत ही अच्छा खेल रहे हैं। साथ ही साथ रजत पाटीदार को जब से नंबर 3 की जिम्मेदारी दी गई है वो भी काफी कंसिस्टेंट नजर आए हैं और सिर्फ 4 मैचों में ही 137 रन बना चुके हैं। वहीं मैक्सवेल भी चौके और छक्के लगाने के साथ साथ हर मैच में एक एक दो दो विकेट भी निकाल रहे हैं। साथ ही साथ दिनेश कार्तिक एक्स फैक्टर के रूप में इनके पास अलग से है ही। वीकनेसेस की बात की जाए तो विराट कोहली का बुरा वक्त खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा और उनका खराब फॉर्म आरसीबी के लिए सबसे बड़ा कंसर्न बना हुआ है और विराट कोहली के आउट हो जाने की वजह से आरसीबी को पावर प्ले में अच्छा स्टार्ट नहीं मिल पा रहा है और विराट कोहली आरसीबी की सबसे कमजोर कड़ी है। आइए अब बात करते हैं पंजाब किंग्स की। तो पंजाब की टीम अब तक इस आईपीएल में 11 मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से इन्हें 5 में जीत और 6 में हार मिली है और ये मुकाबला पंजाब के लिए डू और डाई का है। शुरुआत करते हैं पंजाब के वीक पॉइंट से। तो कप्तान मयंक अग्रवाल का खराब फॉर्म पंजाब की सबसे बड़ी कमजोर कड़ी है। वहीं दूसरी तरफ उनकी बल्लेबाजी ज्यादा गहरी भी नहीं है। ऊपर से शिखर धवन को छोड़कर और कोई बल्लेबाज बड़ी पारियां नहीं खेल पा रहा है। जैसे कि लियम लिविंगस्टोन फॉर्म में तो हैं लेकिन 20-20 30-30 रन ही बना पा रहे हैं।
ऐसे में इनकी बल्लेबाजी बहुत ही ज्यादा अनप्रेडिक्टेड बन जाती है, स्टेबल नहीं है। बात की जाए अगर इनके स्ट्रेंथ की तो पंजाब की गेंदबाजी इनकी सबसे बड़ी ताकत है। रबाडा लगातार विरोधियों का कबाड़ा बना रहे हैं और अब तक इस आईपीएल में 18 विकेट ले चुके हैं। वहीं राहुल चहर और अक्षरदीप सिंह भी काफी कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं और जिस दिन ये तीनों गेंदबाज फॉर्म में रहते हैं, सामने चाहे कोई भी टीम हो, इनसे पार नहीं पाती है। वहीं इनकी दूसरी सबसे बड़ी ताकत यह है कि जब से जॉनी बेयरस्टो को ओपनिंग मिली है बहुत ही अच्छा खेलने लगे हैं। ऊपर से शिखर धवन तो पहले से ही फॉर्म में थे, तो ऐसे में पंजाब की ओपनिंग बहुत ही ज्यादा खतरनाक बन जाती है। ऊपर से मिडिल ऑर्डर में इनके पास राज पक्षे और लियम लिविंगस्टोन जैसे दो इनफॉर्म गेम चेंजर तो हैं ही। बात कीजिए अगर हेड टू हेड बैटल्स की तो अब तक इन दोनों टीमों के बीच कुल 29 हेड टू हेड मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से 13 आरसीबी जीती है और 16 जो है पंजाब जीती है। इन दोनों टीमों के बीच खेले गए आखिरी पांच मुकाबलों में चार पंजाब जीती है और एक आरसीबी जीती है। इस साल भी इन दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला खेला गया है और वो मुकाबला पंजाब ने जीता था। आइए अब बात करते हैं की फैक्टर्स की। तो विराट कोहली पंजाब के खिलाफ 28 पारियों में सात सौ बयासी रन बना चुके हैं। वहीं फैफ डुप्लेसिस 13 पारियों में 702 रन बना चुके हैं और इनका औसत पंजाब के खिलाफ 60 से भी ज्यादा का है। दिनेश कार्तिक 25 पारियों में 612, हर्षल पटेल 7 पारियों में 7 विकेट पंजाब के खिलाफ ले चुके हैं। वहीं पंजाब की तरफ से बैरिस्टो आरसीबी के खिलाफ 3 पारियों में एक सौ सत्तासी रन बना चुके हैं और इनका भी औसत 60 से भी ज्यादा का है। साथ ही साथ मयंक अग्रवाल 11 पारियों में दो सौ इक्यानवे रन, शिखर धवन 23 पारियों में छह सौ अंठावन, वहीं रबाडा 6 पारियों में 13 विकेट आरसीबी के खिलाफ ले चुके हैं। आइए अब बात करते हैं आज के हमारे फैंटेसी पिक की। तो जॉनी बेयरस्टो को एज ए विकेट कीपर हमने अपनी टीम में लिया। Shikhar Dhawan, Virat Kohli, Faf du Plessis और रजत पाटीदार, ये चार बल्लेबाज हमारी टीम में है। जी हाँ, विराट कोहली भी हमारी टीम में है, एक मौका तो बनता है। Allrounder Liam Livingstone, Glenn Maxwell को भी हमने लिया है। चार गेंदबाज हमारी टीम में है, वानिंदु हसरंगा, कगिसो रबाडा, हर्षल पटेल और जॉस हैजलवुड। कैप्टन फैफ को हमने बनाया, वाइस कैप्टन मैक्सवेल को बनाया है। Final updated team, final updated captain and vice captain हमेशा की तरह आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अब बात करते हैं पांच के पंच की, यानी कि हमारे पांच प्रेडिक्शन की। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोग को याद दिला दूं कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। साथ ही साथ मैच के दौरान मैच पर चर्चा करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि फाइनल टीम भी वहीं पर दी जाएगी। तो हमारा पहला प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में विराट कोहली 30 से ज्यादा रन बनाएंगे। वहीं हमारा दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में Faf du Plessis highest scorer होंगे। वहीं हमारा तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में रबाडा एक बार फिर से दो या दो से ज्यादा विकेट लेंगे। वहीं हमारा चौथा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में शिखर धवन पंजाब की तरफ से सबसे ज्यादा रन बनाएंगे। वहीं हमारा पांचवा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में आरसीबी की टीम एक और जीत दर्ज कर सकती है। जी हां, according to me Royal Challengers Bangalore may be the winner of this match. दोस्तों फाइनल और अपडेटेड टीम के साथ साथ फाइनली ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है ये मैं टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर बताऊंगा। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और comment बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।